Everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में देखेंगे Bihar daroga practice set number 53। इसके पहले मैंने प्रैक्टिस सेट बनाया था 52। 52 का जो क्वेश्चन नंबर था 65, इसका राइट आंसर होगा option number B. Option number B बिल्कुल राइट आंसर होगा, option number A right answer नहीं है। हालांकि क्लास जो हुआ था उसमें ऑप्शन ए ही बताया गया था। मैंने कई बार भी बताया भी है कि सबसे पहले मैं प्रैक्टिस सेट लगाती हूँ, उसके बाद क्लास देख करके ही आंसर मिलाया करती हूँ। इसमें अधिकांश आंसर गलत दिया हुआ रहता है, तो क्लास में भी आंसर जो है गलत बताया गया था, इसलिए मुझे यकीन करना पड़ा कि इस क्लास में तो आंसर सही बताया गया होगा। इस कारण से मैंने वीडियो में ऑप्शन ए बताया था, लेकिन आप लोग सुधार कर लेंगे। 65 का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। तो चलिए फिलहाल इसे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। अशोक द्वारा भेजे गए धर्म प्रचारक और स्थान दिया गया है, सुमेलित करना है। महादेव, महादेव को कहाँ भेजा गया था? तो महिष मंडल मैसूर भेजा गया था। महिष मंडल मैसूर। महारक्षित को भेजा गया था यवन देश। महारक्षित को यवन देश भेजा गया था। नेक्स्ट है महाधर्म रक्षित। महाधर्म रक्षित को महाराष्ट्र। सोना तथा उत्तरा सुवर्ण भूमि। सोना तथा उत्तरा को स्वर्ण भूमि भेजा गया था। एक बार फिर से मिलाएंगे। महादेव को भेजा गया था महिष मंडल मैसूर, महारक्षित को यवन देश, महाधर्म रक्षित को भेजा गया था महाराष्ट्र, सोना तथा उत्तरा को भेजा गया था सुवर्ण भूमि। C D B A option number C बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक बार फिर से आप लोग भी मिला लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी में तीन शासन करने वाले वंशों का उल्लेख है, इनमें से कौन उनमें शामिल नहीं है? कल्हण द्वारा रचित है राजतरंगिणी, जो कि संस्कृत भाषा में रचित किया गया है और इससे कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। यहाँ पे क्वेश्चन है, इनमें से कौन उनमें शामिल नहीं है? तीन वंश का जो जिक्र है, लोहार है, कारकोट है और उत्पल है। लोहार, कारकोट और उत्पल वंश का जिक्र है, जबकि डोंगरा वंश का जिक्र नहीं किया गया है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस गुप्त शासक ने मुद्राओं पर गरुड़ के स्थान पर मयूर की आकृति अंकित कराई? किस गुप्त शासक ने मुद्राओं पर गरुड़ के स्थान पर मयूर की आकृति अंकित कराई? यह अंकित करवाई थी कुमार गुप्त ने। किस गुप्त शासक ने मुद्राओं पर गरुड़ के स्थान पर मयूर की आकृति अंकित करवाई? कुमार गुप्त ने। Option number C. Next है, ऋण लेने व बलि देने की प्रथा को ऋग्वैदिक काल में क्या कहा जाता था? ऋण लेने व बलि देने की प्रथा को ऋग्वैदिक काल में क्या कहा जाता था? इसे कहा जाता है कुशिद। ऑप्शन नंबर ए कुशिद। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने भारत शासन अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था? गुलामी का अधिकार पत्र रद्दी टोकरी में फेंकने वाला तो एम ए जीना ने कहा था। इसका राइट आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने गुलामी का अधिकार पत्र कहा था। ब्रेक रहित इंजन गाड़ी भी किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, लंदन इंडिया सोसाइटी की स्थापना लंदन में दादा भाई नौरोजी द्वारा कब की गई? लंदन इंडिया सोसाइटी की स्थापना लंदन में दादा भाई नौरोजी द्वारा कब की गई? यह किया गया था 1865 में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है, 1865 में। दो दिन से वीडियो नहीं आ पाई थी, इसका रीजन था कि मेरा गला बिल्कुल बैठा हुआ था। गला से ही तो वीडियो बन पाएगा, अगर गला नहीं चलेगा तो फिर नहीं वीडियो बन पाएगा, इस कारण से वीडियो नहीं आ पा रही थी, इसलिए मैं आप लोग से माफ़ी चाहती हूँ। बताइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोपीय सेना द्वारा श्वेत विद्रोह किस वायसराय या गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ? यूरोपीय सेना द्वारा श्वेत विद्रोह किस वायसराय या गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ था? यह हुआ था श्वेत विद्रोह लॉर्ड कैनिंग के काल में। Option number B, Lord Canning के काल में हुआ था, बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, एक मिनट रुक जाएंगे। किस आंदोलन में किसानों का नारा था कि हम सिर्फ और सिर्फ महारानी के रैयत होना चाहते हैं? किस आंदोलन में किसानों का नारा था कि हम सिर्फ और सिर्फ महारानी के रैयत होना चाहते हैं? बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, पावना विद्रोह। पावना विद्रोह का नारा था। सफेद लैटेराइट मृदा के सफेद रंग के होने का मुख्य कारण इसमें पाया जाने वाला तत्व है। सफेद लैटेराइट मृदा के सफेद रंग के होने का मुख्य कारण इसमें पाया जाने वाला तत्व है। आंसर हो जाएगा option number B, kaolin. Kaolin. Next है, सूची 1 को सूची 2 के साथ सुमेलित कीजिए। जलप्रपात और राज दिया गया है, मिलान करना है। पायकारा जलप्रपात, पायकारा जलप्रपात तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु, बिहार, बिहार जलप्रपात राजस्थान में है। एन्ना जलप्रपात मध्य प्रदेश, जोरंडा जलप्रपात उड़ीसा। एक बार फिर से, पायकारा जलप्रपात तमिलनाडु, बिहार जलप्रपात राजस्थान, एन्ना जलप्रपात मध्य प्रदेश, जोरंडा उड़ीसा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है? लौह इस्पात कारखाना और स्थापना वर्ष दिया गया है, बताइएगा कौन इसमें सुमेलित नहीं है। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना 1960 में नहीं हुई थी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जबकि बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना 1964 में, Mysore iron and steel works की स्थापना 1923, हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड राउरकेला की स्थापना 1959 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिलान करें, परियोजना और लाभान्वित राज्य दिया गया है।
बारगी परियोजना, बारगी परियोजना कहाँ है? तो यह मध्य प्रदेश में है। बारगी परियोजना मध्य प्रदेश। पंचेत बांध परियोजना, पंचेत बांध परियोजना कहाँ है? तो झारखंड में है। पंचेत बांध परियोजना झारखंड। सरहिंद नहर परियोजना, सरहिंद नहर परियोजना हरियाणा। कुंडा परियोजना तमिलनाडु। एक बार फिर से देखेंगे, बारगी परियोजना कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में। पंचेत बांध परियोजना कहाँ है? तो यह झारखंड में है। सरहिंद नहर परियोजना हरियाणा, कुंडा परियोजना तमिलनाडु। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। असत्य मिलान को पहचाने। भारत के प्रमुख हिमनद और स्थिति दिया गया है। कार्डोपिन काराकोरम में अवस्थित है, सही है। पुनमाहा सिक्किम में है, यह गलत दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर दिया गया है। दियाभील कश्मीर, सोनापानी हिमाचल प्रदेश। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है मिलान करें, झील और संबंधित राज्य दिए गए हैं। घीबर झील, घीबर झील यह कहाँ है? तो राजस्थान में। घीबर झील राजस्थान में। नेक्स्ट है खजियार झील, खजियार झील कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश। खजियार झील हिमाचल प्रदेश। खेचियो पालरी झील सिक्किम में। सताल झील उत्तराखंड में। एक बार फिर से आप लोग देख लें, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। घीबर झील कहाँ है? तो राजस्थान में। खजियार झील हिमाचल प्रदेश, खेचियो पालरी झील सिक्किम, सताल झील उत्तराखंड। क्लियर। नेक्स्ट है कोपेन द्वारा दिए गए जलवायु योजना के आधार पर भारत को कितने जलवायु क्षेत्र में बांटा गया है? कोपेन द्वारा दिए गए जलवायु योजना के आधार पर भारत को कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? फिफ्टीन का आंसर ऑप्शन नंबर डी दिया गया है नौ, लेकिन इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा आठ। कोपेन द्वारा दिए गए जलवायु योजना के आधार पर भारत को कितने जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो आठ। ध्यान रखिएगा एनसीईआरटी बुक के द्वारा उसमें आठ दिया गया है, अधिकतर जगह नौ भी मिलेंगे लेकिन आठ आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? क्लास में भी आठ ही बताया गया है। इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय उद्यान और राज्य दिया गया है, बताइएगा कौन सही सुमेलित नहीं है। गेरुमारा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में है। गेरुमारा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट है गुगामल राष्ट्रीय उद्यान, तो यह महाराष्ट्र में है। गुगामल राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र। गिंडी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु। पीनधारी राष्ट्रीय उद्यान कश्मीर में नहीं है। पीनधारी राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। सुधार करिएगा। गेरुमारा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, गुगामल राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र, गिंडी राष्ट्रीय उद्यान तमिलनाडु, पीनधारी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कथनों पर विचार करें तथा सही कथन का चयन करें।
प्राकृतिक संरक्षण के लिए लाल सूची सन उन्नीस सौ सड़सठ से जारी किया जाता है। प्राकृतिक संरक्षण के लिए लाल सूची सन उन्नीस सौ सड़सठ से जारी किया जाता है। आई यू सी एन एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग है। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ना तो एक और ना ही दो। नेक्स्ट है मिलान करें, देश और मुद्रा दिया गया है। फिनलैंड, फिनलैंड की मुद्रा हो जाएगा मरक्का, फिनलैंड की मुद्रा मरक्का। लग्जमबर्ग की मुद्रा हो जाएगा फ्रैंक, लग्जमबर्ग की मुद्रा फ्रैंक। ताजिकिस्तान का सोमोनी, ताजिकिस्तान का सोमोनी। किरिबाती का डॉलर। ऑप्शन हो जाएंगे ए। एक बार फिर से मिलाइएगा, फिनलैंड का मरक्का, लग्जमबर्ग का फ्रैंक, ताजिकिस्तान का सोमोनी, किरिबाती का डॉलर। नेक्स्ट है, बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के तहत जल जीवन मिशन के लिए कितनी राशि निर्धारित की गई है? बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के तहत जल जीवन मिशन के लिए कितनी राशि निर्धारित की गई है? सत्तर हजार करोड़। ऑप्शन नंबर सी, सत्तर हजार करोड़। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत में वन और वृक्षों के आवरण का कार्बन स्टॉक लगभग कितना है? आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत में वन और वृक्षों के आवरण का कार्बन स्टॉक लगभग कितना है? बहत्तर सौ चार मिलियन टन, बहत्तर सौ चार मिलियन टन। क्वेश्चन है, भारत के जल स्रोतों की गणना के आधार पर सर्वाधिक जलाशयों एवं तालाबों वाला राज्य कौन सा है? भारत के जल स्रोतों की गणना के आधार पर सर्वाधिक जलाशय एवं तालाबों वाला राज्य कौन सा होगा? तो होगा Paschim Bengal, option number B. Class में भी आंसर ऑप्शन नंबर बी बताया गया है। नेक्स्ट है, ऐसे तो हम लोग सभी जानते हैं सर्वाधिक तालाबों से जो सिंचाई होती है यह दक्षिण भारत में ही होती है। भारत के आयरन मैन के नाम से प्रसिद्ध किस व्यक्ति का हाल ही में निधन हो गया है? भारत के आयरन मैन के नाम से प्रसिद्ध किस व्यक्ति का हाल ही में निधन हो गया है? या निधन हो गया है शाबिर अली का, option number C, iron man के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो रवनीत कौर हैं। सीबीआई प्रमुख प्रवीण सूद, सीबीआई प्रमुख कौन है? प्रवीण सूद हैं। द हिंदू ग्रुप के अध्यक्ष कौन है? निर्मला सीतारमन। रॉ प्रमुख रवि सिन्हा, रॉ प्रमुख रवि सिन्हा। एक बार फिर से मिलाइएगा, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष हैं रवनीत कौर। सीबीआई प्रमुख कौन है? Praveen Sood. The Hindu group के अध्यक्ष निर्मला सीतारमन, रॉ प्रमुख Ravi Sinha, option number D. Logistic प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत का स्थान विश्व में कौन सा है? तो हो जाएगा अड़तीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 में भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 की तुलना में वृक्षावरण में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है?
ऑप्शन नंबर हो जाएगा C zero point seven six percent. Bharat one स्थिति रिपोर्ट 2021 में भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 की तुलना में वृक्षावरण में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? Zero point seven six percent. Next question, Bharat ने किस वर्ष तक परमाणु क्षमता में तीन गुना वृद्धि का लक्ष्य रखा है? परमाणु क्षमता में तीन गुना वृद्धि का लक्ष्य रखा है तो यह रखा है 2032 तक, 2032 तक। निम्न में से किस योजना के तहत देश के तटीय इलाके में मैंग्रोव के पौधे रोपे जाएंगे? निम्न में से किस योजना के तहत देश के तटीय इलाकों में मैंग्रोव के पौधे रोपे जाएंगे? ऑप्शन नंबर ए मिष्टी योजना के तहत। निम्नांकित में से कौन स्वर्ण सिंह समिति के सदस्य रहे हैं? सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सदस्य कौन-कौन रहे हैं? A R Antulay, S S Ray और C M Stephen. A R Antulay, S S Ray, C M Stephen, एक, दो और चार ऑप्शन हो जाएंगे सी। मैथिली भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किस कृति के लिए प्रदान किया गया है? मैथिली भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किस कृति के लिए दिया गया है? पेन ड्राइव में पृथ्वी, पेन ड्राइव में पृथ्वी के लिए। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 के विजेता कौन है? चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 के विजेता कौन है? Option number C Svante Paabo. पहले वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? पहले वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? भारत में। पहले वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया। पहले अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? यह किया गया है दक्षिण अफ्रीका में। लवली चौबे का संबंध किस खेल से है? लवली चौबे का संबंध किस खेल से है? लॉन बॉल से, लॉन बॉल से। इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? राज्य और राज्यपाल दिया गया है, कौन सही सुमेलित नहीं है? हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल श्री शिव प्रसाद शुक्ल, झारखंड का श्री विश्वभूषण हरिचंदन नहीं है, महाराष्ट्र का श्री रमेश बैस है, सिक्किम के श्री लक्ष्मण प्रसाद आर्य हैं। केंद्र सरकार द्वारा समग्र शिक्षा अभियान किस वर्ष प्रारंभ किया गया? केंद्र सरकार द्वारा समग्र शिक्षा अभियान किस वर्ष आरंभ किया गया? 2018। पानी के भीतर से हमला करने वाला ड्रोन हाइल टू का परीक्षण किस देश ने किया है? हाइल टू का परीक्षण किस देश ने किया है? तो यह किया है उत्तर कोरिया। हाइल टू का परीक्षण। इनमें से किसके द्वारा ग्रीन हाउस उत्सर्जन को कम करने के लिए फिट फॉर 55 पैकेज की शुरुआत की है?
इनमें से किसके द्वारा ग्रीन हाउस उत्सर्जन को कम करने के लिए फिट फॉर 55 पैकेज की शुरुआत की है? यूरोपीय संघ। आईपीसीसी के जलवायु परिवर्तन 2023 संश्लेषण रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण क्या है? आईपीसीसी के जलवायु परिवर्तन 2023 के अनुसार 2023 के अनुसार संश्लेषण रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण क्या है? मानवीय गतिविधियां। मानवीय गतिविधियां। दांते ने किस भाषा में अपने पहले ग्रंथ डिवाइन कॉमेडी की रचना की थी? दांते ने किस भाषा में अपने पहले ग्रंथ डिवाइन कॉमेडी की रचना की थी? Tuscan. Option number A. Next है सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। मक्खन और वसा कितने परसेंट पाया जाता है वो बताना है। इसका आंसर पहले देख लेते हैं, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। घी में वसा जो पाया जाता है, आगे मक्खन में देख लेते हैं, मक्खन में सोलह पॉइंट जीरो परसेंट, घी में जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, खोआ का हो जाएगा तीस पॉइंट सिक्स, तीस पॉइंट छः परसेंट, माफ करिएगा तीस पॉइंट छः परसेंट, संपूर्ण दूध चूर्ण में थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। एक बार फिर से मिलाइएगा, मक्खन में सोलह परसेंट, घी में जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, संपूर्ण दूध चूर्ण में थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, खोआ में तीस पॉइंट सिक्स परसेंट वसा पाया जाता है। इसका राइट आंसर दो एक चार तीन ऑप्शन हो जाएंगे ए दो एक चार तीन। नेक्स्ट है मिलान करें। संगठन का प्रकार और महत्वपूर्ण लक्षण दिए गए हैं, मिलान करना है। एकल व्यापारी, एकल व्यापारी असीमित दायित्व, असीमित दायित्व, साझेदारी, संविधानात्मक संबंध, सहकारिताएं, सहकारिताएं कमजोर वर्गों की उन्नति, सार्वजनिक सार्वजनिक सीमित कंपनी, सार्वजनिक सीमित कंपनी, इसका हो जाएगा जोखिम उठाने वाली बड़ी संख्या, जोखिम उठाने वालों की बड़ी संख्या। का फिर से मिलाइएगा, एकल व्यापारी, असीमित दायित्व, साझेदारी, संविधानात्मक संबंध, सहकारिताएं, कमजोर वर्गों की उन्नति, सार्वजनिक सीमित कंपनी, जोखिम उठाने वालों की बड़ी संख्या। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार तीन दो एक, ऑप्शन नंबर बी। सन यात सेन द्वारा तुंग मेंग हुई पार्टी का नाम बदलकर कुओमितांग किस सन में किया गया? सन यात सेन द्वारा तुंग मेंग हुई पार्टी का नाम बदलकर कुओमितांग किस सन में किया गया?
1912 में एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? देखिए इसका जो आंसर है ना, इसका आंसर अगर आप लोग देखेंगे 43 का, तो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर ए। 43 का आंसर ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। और मैं आप लोगों को सच्चाई बता रही हूँ, क्लास में जो रोशन सर एक टीचर रखे हैं वो भी आंसर ए ही बता रहे हैं, लेकिन इसका जो आंसर होगा 43 का ऑप्शन नंबर बी होगा। आंसर क्या होगा? बी होगा, हिटलर इसका राइट आंसर होगा। आप लोग को यकीन नहीं हो तो गूगल पे सर्च कर लीजिएगा। मैंने जब प्रैक्टिस सेट लगाया था तो हिटलर को टिक किया था, लेकिन क्लास में मुसोलिनी को बताया गया। लेकिन ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी होगा। एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया था? हिटलर ने। Clear? Next question option number B ध्यान रखिएगा, मध्यकालीन भारत में शब्द फनम किसे निर्दिष्ट करता था? मध्यकालीन भारत में शब्द फनम किसे निर्दिष्ट करता था? बताइएगा। यह करता था सिक्के, ऑप्शन नंबर बी। क्लास में भी कुछ आंसर जो है गलत बताया जा रहा है, रोशन सर रहते तो कुछ बात ही अलग थी। नेक्स्ट है, लज्जत ए सिकंदर शाही ग्रंथ किससे संबंधित है? लज्जत ए सिकंदर शाही ग्रंथ किससे संबंधित थी? यह संबंधित है संगीत से, ऑप्शन नंबर डी। मियां तानसेन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मियां तानसेन के बारे में बताना है कौन सा कथन है जो सही नहीं दिया गया है। सम्राट अकबर द्वारा इन्हें दी गई उपाधि तानसेन थी, यह गलत दिया गया है। तानसेन ने हिंदू देवी देवताओं से संबंधित ध्रुपदों की रचना की, बिल्कुल। तानसेन ने अपने संरक्षकों से संबंधित गानों की रचना की। तानसेन ने अनेक रागों की मौलिक रचना की। ऑप्शन नंबर ए जो है सही नहीं है। फर ए इजदी का विचार जो मुगल राजतंत्र का आधार था, इनमें से किस सूफी संत द्वारा सबसे पहले विकसित किया गया था? फर ए इजदी का विचार जो मुगल राजतंत्र का आधार था, इनमें से किस सूफी संत द्वारा सबसे पहले विकसित किया गया था? शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। इनमें से कौन सेक्रेटरी के रूप में हिंदू फीमेल स्कूल से संबंध थे, जो बाद में बेथ्यून फीमेल स्कूल के नाम से जाना जाने लगा? इनमें से कौन सेक्रेटरी के रूप में हिंदू फीमेल स्कूल से संबंध थे, जो बाद में बेथ्यून फीमेल स्कूल के नाम से जाना जाने लगा? आंसर हो जाएगा option number C, Ishwarchandra Vidyasagar. Ishwarchandra Vidyasagar. Andhra Pradesh में मदनपल्ली के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आंध्र प्रदेश में मदनपल्ली के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही दिया गया है? आंध्र प्रदेश में मदनपल्ली के संदर्भ में कौन सा कथन सही दिया गया है? चलिए देखिएगा, पिंगली वेंकैया ने यहाँ भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन किया। पिंगली वेंकैया ने यहाँ भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन किया। इस क्वेश्चन का आंसर में थोड़ा सा झोल मुझे लग रहा है। पिंगली वेंकैया ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन तो किया था। पटाभी सीतारामैया ने यहाँ से आंध्र क्षेत्र में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया। पटाभी सीतारामैया ने यहाँ से आंध्र क्षेत्र में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया। रविन्द्रनाथ टैगोर ने यहाँ राष्ट्रगान का बांग्ला से अंग्रेजी में अनुवाद किया। क्वेश्चन क्या है? आंध्र प्रदेश में मदनपल्ली के संदर्भ में कौन सा कथन है जो सही दिया गया है? इसे आप लोग देखिएगा। हालांकि इसका जो आंसर है क्लास में ऑप्शन नंबर सी बताया गया है। रविन्द्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रगान का बांग्ला से अंग्रेजी में अनुवाद किया, ये सही बताया जा रहा है। हालांकि पिंगली वेंकैया ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन तैयार किया था, लेकिन इसे एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। भारत सरकार द्वारा 1919 में आईएलओ के वाशिंगटन सम्मेलन में मजदूरों के प्रतिनिधि के रूप में निम्नलिखित में से किसे भेजा गया था? भारत सरकार द्वारा 1919 में आईएलओ के वाशिंगटन सम्मेलन में मजदूरों के प्रतिनिधि के रूप में निम्नलिखित में से किसे भेजा गया था? बीपी वाडिया को, option number A, BP Wadia. Gandhi ji के असहयोग आंदोलन में लोगों का शराब से परहेज करने का आग्रह किया गया। फलस्वरूप सरकार के राजस्व में भारी कमी आई। एक प्रदेश के सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने को प्रेरित करने के लिए प्रमुख व्यक्तियों की एक सूची प्रसारित की जो शराब पीते थे। उस प्रदेश का नाम बताइए। शराब पीने में अपना बिहार कम थोड़ी है। ऑप्शन हो जाएगा बी। बिहार में शराब बंद है, फिर भी यहाँ शराब चालू है। मंत्रालय शब्द निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रचलन में आया? मंत्रालय शब्द किस वर्ष प्रचलन में आया? 1947 में। निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? जिला कलेक्टर हेस्टिंग, संभागीय आयुक्त बेंटिक, स्थानीय स्वशासन रिपन, मुख्य सचिव करजन या गलत है। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? लोकसभा और चुनाव वर्ष दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है सही सुमेलित नहीं दिया गया, जबकि ग्यारहवीं उन्नीस सौ छियानवे, नवीं उन्नीस सौ नवासी, तेरहवीं उन्नीस सौ निन्यानवे। यदि वार्षिक संघीय बजट लोकसभा द्वारा पारित नहीं होता तो, यदि वार्षिक संघीय बजट लोकसभा द्वारा पारित नहीं होता तो प्रधानमंत्री अपने मंत्रिपरिषद का त्याग पत्र पेश कर देता है। Option number D. भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ के शीर्षक के संबंध में कौन सा कथन सही दिया गया है? अनुच्छेद एक सौ बासठ के शीर्षक के संबंध में कौन सा कथन सही है? राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। नेक्स्ट है सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। क्षेत्र और खनिज दिया गया है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा।
बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए मिलाते हैं। काकेसस, काकेसस जो क्षेत्र है, काकेकस यह जो है तांबा के लिए, काकेसस किसके लिए फेमस है? तांबा के लिए। संखालिन, संखालिन खनिज तेल के लिए, संखालिन खनिज तेल के लिए। नेक्स्ट है मैग्नो, मैग्नीटोगोस्क, मैग्नीटोगोस्क यह किसके लिए प्रसिद्ध है? क्या प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए। किसके लिए है? लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। और कारंगंडा जो है कोयला के लिए प्रसिद्ध है, कारंगंडा कोयला के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा एक सामुदायिक विकास का पहला स्थापित कार्यक्रम है? कौन सा एक सामुदायिक विकास का पहला स्थापित कार्यक्रम है? राष्ट्रीय प्रसार सेवा। उस देश में अनुपातिक प्रतिनिधित्व आवश्यक नहीं है जहां, उस देश में अनुपातिक प्रतिनिधित्व आवश्यक नहीं है जहां द्विबलीय प्रणाली विकसित हुई है। भारतीय पुलिस सेवा के परिवीक्षाधीनों के प्रशिक्षण की कुल अवधि कितनी है? भारतीय पुलिस सेवा के परिवीक्षाधीनों के प्रशिक्षण की कुल अवधि कितनी है? ऑप्शन हो जाएगा बी, सत्ताईस महीना। संविधान इनमें से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृति करता है? बच्चों के, स्त्रियों के, दलितों के, जनजातियों के। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बच्चा, स्त्री और जनजाति, एक दो तीन होगा, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है? चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, मद्य निषेध, गौ संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण। कौन एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा। थायरोट्रॉपिक हार्मोन स्रावित होते हैं, थायरोट्रॉपिक हार्मोन स्राव होते हैं पिट्यूटरी। निम्नलिखित में से किसकी शारीरिक बनावट में एक द्विपार्श्विक समरूपता होती है? किसकी शारीरिक बनावट में द्विपार्श्विक समरूपता होती है? नेरिस। नेक्स्ट है मिलान करें, अभिरंजक और कोशिकीय भाग दिए गए हैं, मिलाइएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिथाइलिन ब्लू। कौन से कोशिकीय भाग? केंद्रक।
एसिटोकार्मिन गुणसूत्र, जेनस ग्रीन बी जीवद्रविक कला। एक मिनट, मिथाइलिन ब्लू केंद्रक, एसिटोकार्मिन गुणसूत्र, Janus green B mitochondria, eosin जीवद्रविक कला। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, आराम से मिलाइएगा। चार तीन दो एक, सिक्सटी फाइव का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चार तीन दो एक। एक बार फिर से मिलाएंगे। मिथाइलिन ब्लू केंद्रक, एसिटोकार्मिन गुणसूत्र, Janus green B mitochondria, eosin जीवद्रविक कला। आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से पादपों का मुख्य अवशोषण अंग है? अवशोषण अंग पादपों का केवल जड़, ऑप्शन नंबर ए। गन्ने में चीनी उत्पादन को बढ़ाने के लिए इन्हें छिड़का जाता है। गन्ने में सुक्रोज पाया जाता है। चीनी उत्पादन को बढ़ाने के लिए किसका छिड़काव किया जाता है? जिब्रेलिन का, ऑप्शन नंबर सी। हीमोग्लोबिन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हीमोग्लोबिन के बारे में कौन सा कथन है जो सही दिया गया है? ऑप्शन नंबर बी जो है सही दिया गया है। आर बी सी एस का हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों का वहन कर सकता है। और बाकी सब देख लीजिएगा। मानव में हीमोफीलिया का कारण है। मानव में हीमोफीलिया का कारण है लिंग सहलन अप्रभावी जीन। मोतीझरा का रोगजनक है। मोतीझरा का रोगजनक है साल्मोनेला टाइफी। सीमेंट के उत्पादन में कौन सी गैस निकलती है? सीमेंट के उत्पादन में कौन सी गैस निकलती है? Carbon dioxide. M G C L two एवं एम जी ओ का मिश्रण कहलाता है। M G C L two एवं एम जी ओ का मिश्रण सॉरेल सीमेंट कहलाता है। उपचयन में ऑक्सीकरण में कौन सा कूट जो है सही दिया गया है? ऑक्सीकरण में किसी पदार्थ से हाइड्रोजन विस्थापित होती है। वह हैलोजन जिसका उपयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है। वह हैलोजन जिसका उपयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है। Option number C iodine. Iodine का प्रयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है। नेक्स्ट है, मिलान करें वायु प्रदूषक और प्रभावित अंग। एस्बेस्टोस धूल फेफड़ा को प्रभावित करता है। एस्बेस्टोस धूल फेफड़ा को।
सीसा जो है मस्तिष्क को, पारा उदर को, कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त धाराएं को। आंसर हो जाएगा बी। एस्बेस्टोस धूल फेफड़ा, सीसा मस्तिष्क, पारा उदर, कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त धाराएं। निम्नलिखित में से किसे घर्षण द्वारा आसानी से आवेशित नहीं किया जा सकता? तांबे की छड़। परिक्षेत्र या टेस्टर नामक युक्तियां आधारित हो सकती है विद्युत धारा के। टेस्टर जो होता है विद्युत धारा के उसमें या चुंबकीय प्रभाव पर आधारित होता है। ऑप्शन हो जाएंगे सी। विस्पंद उत्पन्न होते हैं, विस्पंद उत्पन्न होते हैं लगभग समान आवृत्ति के तरंगों के अध्यारोपण द्वारा। Option number D. Next है सुमेलित कीजिए, मिला लीजिएगा इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर ए। चलिए देख ही लेते हैं। पलायन वेग, पलायन वेग का टू हो जाएगा, इसे आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। प्रस्रव तरंग उत्पन्न करने के लिए किसे प्रयुक्त किया जाता है? प्रसव तरंग उत्पन्न के लिए दाब विद्युत पदार्थ को, दाब विद्युत पदार्थ को। ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे। नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए। 81 नंबर प्रश्न सुमेलित करने के लिए दिया गया है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? सीजफायर रेखा जो है, सीजफायर रेखा जर्मनी एवं फ्रांस के बीच में है। ओडर-नीस रेखा जर्मनी एवं पोलैंड के बीच है, बिल्कुल सही है। अड़तीसवीं समानांतर रेखा उत्तरी कोरिया दक्षिण कोरिया, ये भी सही है। उनचासवीं समानांतर रेखा कनाडा और अमेरिका के बीच, संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ऑप्शन नंबर हो जाएंगे ए। नेक्स्ट है दाब एक अदिश राशि है क्योंकि, दाब एक अदिश राशि है क्योंकि यह बल का बल का क्षेत्रफल के साथ अनुपात है तथा बल और क्षेत्रफल दोनों सदिश राशियां हैं। बृहस्पति का द्रव्यमान है लगभग, बृहस्पति का द्रव्यमान लगभग सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग। नेक्स्ट है सुमेलित कीजिए, हवाई अड्डा और देश दिया गया है। ला गार्डिया अमेरिका में है, La Guardia America. Charles de Gaulle France, Heathrow Britain, Sheremetyevo रूस। आंसर हो जाएगा बी। एक बार फिर से मिलाइएगा। ला गार्डिया कहाँ है? अमेरिका में। चार्ल्स the गाल फ्रांस में है। हीथ्रो हिथ्रो कहाँ है? तो ब्रिटेन में। सेरमेताव रूस में है। आंसर हो जाएगा बी। सिंगस्वी द्वीप किस खाड़ी में अवस्थित है? सिंगस्वी द्वीप किस खाड़ी में अवस्थित है? मैक्सिको की खाड़ी। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। मिलान करने के लिए बहुत सारे प्रश्न दिए गए, मिलान करने में थोड़ा टाइम भी लगता है। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। राष्ट्रीय आय समिति, राष्ट्रीय आय समिति की प्रथम रिपोर्ट कब आई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। राष्ट्रीय आय की सर्वप्रथम वैज्ञानिक विधि उन्नीस सौ पच्चीस उनतीस में। राष्ट्रीय आय का नौरोजी द्वारा भुगतान अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ अड़सठ में। राष्ट्रीय आय का प्रथम सरकारी आकलन किया गया था उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में। या फिर से देखिएगा, राष्ट्रीय आय समिति का प्रथम रिपोर्ट उन्नीस सौ इक्यावन, राष्ट्रीय आय के सर्वप्रथम वैज्ञानिक विधि उन्नीस सौ पच्चीस उनतीस, राष्ट्रीय आय का नौरोजी द्वारा भुगतान अठारह सौ अड़सठ, राष्ट्रीय आय का प्रथम सरकारी आकलन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास। एक दो तीन चार। पर्यटन के क्षेत्र में निम्नांकित, निम्नांकित में से किस भारतीय राज्य को एक राज्य अनेक संसार, वन स्टेट मैनी वर्ल्ड्स कहा जाता है? पर्यटन के क्षेत्र में किस भारतीय राज्य को एक राज्य अनेक संसार कहा जाता है? कर्नाटक को, ऑप्शन नंबर सी। संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह अक्टूबर को। कर्नाटक संगीत का जनक के नाम से प्रसिद्ध संत कौन है? पुरंदर दास। कर्नाटक संगीत का जनक के नाम से प्रसिद्ध संत कौन है? एक बार देख लेते हैं। पुरंदर दास 89 का आंसर ऑप्शन नंबर डी दिया गया है। संत दीक्षितर दिया गया है। क्लास में भी ऑप्शन नंबर डी ही बताया गया है। तो आप लोग को मैं क्या बताऊं, अब तो मैं क्लास देख करके ही वीडियो में बनाती हूँ, फिर भी ये हाल है। लेकिन जहाँ तक हमने पढ़ा है, कर्नाटक के संत कहा जाता है संत पुरंदर दास को। क्वेश्चन क्या था, फिर से क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। कर्नाटक संगीत का जनक, एक बार मैं इसे कंफर्म कर लेती हूँ गूगल पे, एक मिनट रुक जाएंगे। ऐसे तो पुरंदर दास होना चाहिए, गूगल पे भी यही दे रहा है पुरंदर दास। दृष्टि आई ए एस वाला देखिएगा, वहाँ पे पुरंदर दास ही दे रहा है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी मेरे ख्याल से होना चाहिए। क्लास में डी दिया गया है। विश्व की गेहूं मंडी किसे कहते हैं बताइएगा। विश्व की गेहूं मंडी टूला को कहा जाता है, टूला को। विश्व की मक्का मंडी, विश्व की मक्का मंडी हो जाएगा सेंट लुइस। विश्व की कहवा मंडी हैमिल्टन। कनाडा का पिट्सबर्ग डुलुथ को कहा जाता है। एक बार फिर से देखेंगे, विश्व की गेहूं मंडी टूला। विश्व की मक्का मंडी सेंट लुइस। विश्व की कहवा मंडी हैमिल्टन। कनाडा का पिट्सबर्ग डुलुथ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। संयुक्त राष्ट्र के इक्यावन आरंभिक सदस्यों द्वारा 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर कहाँ पर हस्ताक्षरित हस्ताक्षरित किया गया था? माफ करिएगा, हस्ताक्षरित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र के इक्यावन आरंभिक सदस्यों द्वारा 1945 में संयुक्त राष्ट्र चार्टर यूनाइटेड नेशंस चार्टर कहाँ पर हस्ताक्षरित किया गया था? सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन। लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? ग्वालियर। ट्रिपल्स किसका नया फॉर्मेट है? ट्रिपल्स किसका नया फॉर्मेट है? बैडमिंटन। इनमें से कौन सा जोड़ा गलत दिया गया है? ऑप्शन नंबर बी जो है गलत दिया गया है, बाकी देख लीजिएगा। व्यायाम, ट्रैक, गोल्फ कोर्स, कुश्ती, अखाड़ा। 95 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज बहुत टाइम लग गया। 96 का आंसर हो जाएगा D. 97 option number A. 98 का ए होगा, 98 का option number A. 99 option number D. Last प्रश्न, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए 100 क्वेश्चन को हमने कंप्लीट कर लिया। कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो कमेंट करके बताइएगा, कमेंट में ही मैं पिनअप कर दूंगी। फिलहाल यहाँ पे इसका आंसर भी दिया गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।